जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूँ Class-10th का आपका हिंदी सब्जेक्ट का जो सेकेंड किताब है वर्णिका, उसका हम चैप्टर नंबर फोर लेकर आ गया हूँ। चैप्टर का नाम है नगर, ठीक है, जिसके लेखक हैं सुजाता, ठीक है, और ये तमिल भाषा से लिया गया है, ठीक है ना। तो चलिए हम सबसे पहले इसका महत्वपूर्ण बिंदु को देखेंगे, ठीक है, फिर ऑब्जेक्टिव देखेंगे, फिर इसका सब्जेक्टिव जितने भी क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में टोटल देखेंगे। मतलब इसी वीडियो में टोटल एक भी क्वेश्चन आपका छूटने वाला नहीं है, ठीक है। एक बार पूरा इसको कंप्लीट देखिए, फिर आप सेट लगाइएगा, एक भी क्वेश्चन आप नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है, इतना मैं दावे के साथ कर सकता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन है कि नगर कहानी के कथाकार, नगर कहानी के कथाकार कौन है जी? तो पहला पॉइंट में सुजाता। दूसरा है सुजाता का वास्तविक नाम क्या है? तो एस रंगराजन, याद रखिएगा। तीसरा टॉपिक है सुजाता का जन्म चेन्नई के, है ना, तमिलनाडु में हुआ था। चेन्नई के तमिलनाडु, चेन्नई इसको लिखिएगा ठीक से, ठीक है। सुजाता का जन्म तीन मई उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में हुआ था। नगर कहानी तमिल भाषा से अनुदित है, मतलब तमिल भाषा से ये अनुवाद किया हुआ है, ठीक है ना, तमिल भाषा से लिया गया है, अनु, अनुवाद किया है, लिया गया है। नगर कहानी के अनुवादक कौन है जी? तो ए के ए जमुना, के ए जमुना है, ठीक है। नगर कहानी के अनुवादक मतलब जो अनुवाद में अनुवाद किए हैं, ठीक है ना, तमिल से हिंदी में, उसके लिए आ, कौन किए हैं? तो के ए जमुना, ठीक है। अगला है नगर कहानी के प्रमुख पात्र कौन है जी? तो पापत्ती है, पापत्ती। पापत्ती का उम्र कितना वर्ष था? तो बारह वर्ष था, ठीक है। पापत्ती के गांव का नाम मुन्ना डिप्टी, मुन्ना डिप्टी है। आगे देखते हैं, पापत्ती के माता का नाम वल्ली अमाल। पापत्ती मेनिनजाइटिस यानी बुखार से ग्रसित थी, मेनिनजाइटिस नाम के बुखार से ग्रसित थी। पापत्ती के माँ को अड़तालीस नंबर वाले कमरे में सुबह साढ़े सात बजे बुलाया गया था। बड़े डॉक्टर ब्रिटिश मेडिकल से पढ़कर आए थे। बड़े डॉक्टर के कहने के बावजूद भी पापत्ती को अस्पताल में भर्ती नहीं किया गया था। बिना इलाज कराए वल्ली अमाल अपने पुत्री पापत्ती को लेकर कहाँ पे तो लेकर देवी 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 शरण जी के मंदिर ले जाती है। आगे देखते हैं, पांडे पांडे लोगों का दूसरी राजधानी मदुरै है। अंग्रेजों द्वारा मदुरै को मदुरा कहा जाता है। यूनानी लोगों द्वारा मदुरा को मेदुरा कहा जाता है। तमिल लोगों द्वारा मदुरा को मदुरै कहा जाता है। और इन इन सभी को काल्डवेल ने अपने व्याकरण में लिखा है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई। अब चलते हैं आगे की ओर देखेंगे।
अब हम ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे। तो देखिए ऑब्जेक्टिव में पहला क्वेश्चन है, नगर कहानी के कहानीकार कौन है? तो सुजाता है। दूसरा है, नगर कहानी के मुख्य पात्र कौन है? तो पापति है। आगे देखते हैं तीसरा, सुजाता का जन्म कब हुआ था? तो तीन मई उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को। काल्डवेल का तुलनात्मक तुलनात्मक के अनुसार पांडे लोगों का दूसरी राजधानी क्या था? तो मदुरै। अंग्रेजी भाषा में मदुरै को क्या कहते हैं? मदुरा। यूनानी लोग मदुरै को क्या कहते हैं? मेदोरा। नेता लोग के द्वारा किसके विरुद्ध जुलूस निकाला गया था? तो महंगाई के विरुद्ध। वली अमाल ने, वली अमाल के लड़की का क्या नाम था? तो पापति। मेनिनजाइटिस बुखार किसे कहा, किसे हुआ था? तो पापति को। पापति कितने साल की थी? तो बारह साल की थी। मीनाक्षी मंदिर कहाँ थी? मीनाक्षी मंदिर कहाँ थी? तमिलनाडु में। आगे देखते हैं, वली अमाल के को किस नंबर वाले रूम में जाना था, कमरा में जाना था? तो अड़तालीस नंबर। स्टेथ स्टेथोस्कोप से क्या मापा जाता है? तो हृदय की गति। नगर कहानी में किस भयानक रोग के बारे में जिक्र किया गया है? तो मेनिंजाइटिस। आप्थल आप्तल आप्थल आप्थलम स्कोप क्या है? आंख देखने का मशीन। लंबी कतार देखकर बलियमाल को किस पर गुस्सा आया था? तो अपने मृत पति पर। एस रंगराजन किस लेखक का पूरा नाम है? सुजाता का। वली अमाल किस गांव से आई थी? मुना डिप्टी। पापति कौन सी कहानी का पात्र है? नगर। मेनिंजाइटिस का संबंध किससे है? तो बुखार से। नगर कहानी किस भाषा से अनुदित है? तो तमिल भाषा से। पापति बेहोश क्यों पड़ी थी? तेज बुखार के कारण। I want that girl admit now किसने कहा था? बड़े डॉक्टर ने। पापति किस पर लेटी हुई थी? स्ट्रेचर पर। अब चलिए इसका प्रश्न उत्तर हम देखेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न कहा गया है, लेखक ने कहानी का शीर्षक नगर क्यों रखा, शीर्षक की सार्थकता स्पष्ट करें। तो इसका आंसर है, इस कहानी का शीर्षक नगर बिल्कुल सटीक है, क्योंकि जिस प्रकार शहर में पापति के इलाज के लिए उनके माँ को नगर के अस्पताल में परेशान किया जाता है, डॉक्टर ने उसे झूठ बोलकर सुबह आने के लिए कहता है, नगर के अस्पताल में बिना घूस लिए कोई काम नहीं होता है। ठीक है ना। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, पापति कौन थी, वह शहर क्यों लाई गई थी? पापति बली अमाल की पुत्री थी और वह शहर मेनिंजाइटिस बुखार के इलाज के लिए लाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, बड़े डॉक्टर ने अपने अधीनस्थ डॉक्टरों से पापति को अस्पताल में भर्ती कर लेने के लिए क्यों कहा है, विचार कीजिए। तो इसका आंसर है, बड़े डॉक्टर ब्रिटिश मेडिकल से पढ़कर आए थे। उन्होंने हाल ही में मेनिंजाइटिस रोग की अच्छी अच्छी दवाइयाँ पढ़ी थी और उन्होंने यह भी देखा था कि लड़की की हालत बहुत ख़राब है, तो इसलिए लड़की को तुरंत एडमिट करने के लिए कहा। अगला क्वेश्चन है, बड़े डॉक्टर के आदेश के बावजूद भी पापति अस्पताल में भर्ती क्यों नहीं हो पाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा, बड़े डॉक्टर के आदेश के बावजूद पापति अस्पताल में भर्ती नहीं हो पाती है क्योंकि बड़े डॉक्टर को छोड़कर वहाँ के अन्य कर्मचारी कार्य कुशल नहीं थे। वह बेड खाली न होने के झांसा देकर पापति को भर्ती नहीं करते हैं। शायद उस अस्पताल में पैसा देने से जल्दी काम होता था। यही इसका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन, बली अमाल का चरित्र चित्रण करें। बली अमाल, आंसर देखिए, बली अमाल नगर कहानी की मुख्य पाप, पात्र पापति की माँ है, जिसके पति इस दुनिया में नहीं थे। वे बहुत साहसी औरत थी क्योंकि वह अपनी बेटी को गांव से लेकर अकेले ही बड़े शहर मदुरै आ जाती है। यहाँ के अस्पताल में अच्छी व्यवस्था न देखकर वापस बेटी को लेकर अपने गांव चली जाती है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, कहानी का सारांश प्रस्तुत करें। तो इसका आंसर है, बल्ली अमाल नगर कहानी का मुख्य पात्र पापति की माँ है, जिसके पति इस दुनिया में नहीं थे। वे बहुत साहसी औरत थी क्योंकि वह अपनी बेटी का इलाज कराने के लिए मदुरै शहर चली आती है, लेकिन अस्पताल में अच्छी व्यवस्था न होने के कारण और वहाँ के कर्मचारी कार्य कुशल न होने के कारण उसे यहाँ वहाँ भटकना पड़ता था। फिर भी पापति भर्ती न हो पाती है और वापस गांव लेटी गांव लौट जाती है। भर्ती नहीं हो पाती है तो क्या वह वापस गांव लौट जाती है और भगवान से मन्नत मांगती है, मन्नत मांगती है कि यही डॉक्टर यही डॉक्टर के दिखाऊंगी, डॉक्टर को दिखा दूंगी, झाड़ फूक करवाऊंगी तो पापति क्या हो जाएगी, ठीक हो जाएगी। चलिए, तो इस तरह से आपको इसका आंसर लिखना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर कमेंट कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।